जो आप दे रहे हैं हमें, वो आप प्यार से दे रहे हैं, इज्जत से दे रहे हैं या फेंक रहे हैं। जो कानून आपके बच्चों के लिए गुजरात में है, तमिलनाडु में है, हरियाणा में है, वही कानून आप जम्मू कश्मीर के बच्चों के लिए भी। शिवसेना कितनी सेक्युलर है वो दुनिया को मालूम है, या कम्युनल है वो दुनिया को मालूम है।
सज्जाद गनी लोन जी हमारे साथ हैं, जेकेपीसी के आप मुखिया हैं, बारामुला से चुनावी मैदान में हैं, उमर अब्दुल्ला को बड़ी और कड़ी चुनौती देने के लिए मैदान में खड़े हैं। सर, कौन से ऐसे मुद्दे हैं जिसके आधार पर आपको लगता है कि आप उमर अब्दुल्ला को वहां से मात दे देंगे?
हम बेसिकली हमारी पार्टी का डेवलपमेंट एंड डिग्निटी है। Development means your normal development. People's Conference believes कि जो कोर ऑफ, जो heart of J and K economy resides in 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 horticulture and in tourism, and that we need massive packages हमें चाहिए होंगे जनरेशन के लिए, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन के लिए। मैं कश्मीर वैली की बात कर रहा हूँ, जम्मू में तो बहरहाल अलग है। तो और डिग्निटी, जब हम डिग्निटी की बात करते हैं उसमें हम बात करते हैं कि जो आप दे रहे हैं हमें, वो आप प्यार से दे रहे हैं, इज्जत से दे रहे हैं या फेंक रहे हैं। हमें लगता है कि हम कोई नेगेटिव नहीं बोलना चाहते हैं, लेकिन काफ़ी स्पेस है इसको प्यार से देने की, इज्जत से देने की। तो उसमें जैसे कि कुछ कानून है यहाँ जो सिर्फ जम्मू कश्मीर में है और बिलखुसूस कश्मीर खित्ते में ही जो है उसके विक्टिम्स होते हैं। हमारा ये कि स्पेशल रिलेशनशिप, स्पेशल स्टेटस तो आपने हमारा ले लिया, अब हमें अनइक्वल ना बनाइए, अब हमें इक्वल इंडियंस बनाइए। जो कानून आपके बच्चों के लिए गुजरात में है, तमिलनाडु में है, हरियाणा में है, वही कानून आप जम्मू कश्मीर के बच्चों के लिए भी रखें। So that is the dignity part, that treat us fairly.
कई बार जब हम पॉजिटिव पॉलिटिक्स की तरफ आगे बढ़ते हैं तो जनता को वो मुद्दे बहुत अट्रैक्ट नहीं करते हैं, क्योंकि गंभीर आरोप लगाना, नेगेटिव पब्लिसिटी, इस तरह की बातें। आपको लग रहा है कि इन मुद्दों पर जो बारामुला की जनता है उसका प्यार आपको मिलेगा?
नहीं, देखिए, हम तो पॉजिटिवली जा रहे हैं। हाँ। जो हमारे अपोजिट हैं, इंसिडेंटली जो हमारे अपोजिट हैं, उन्होंने कोई 32 इयर्स पावर में रहे हैं और अट्ठाईस साल उनके एमपी रहे हैं। 75 से आज तक 10 में से 9 एमपीज उनके गए हैं। और वो जो है instead of defending those 32 years, वो हम पर लगा रहे हैं, और हम तो नए हैं, हमने तो ढाई साल पावर किए रखा है। तो उनका ये मानना है कि जितनी भी खराबी जम्मू कश्मीर में है वो हमारे ढाई साल में जो मिनिस्टर थे, हम पशुपालन मिनिस्टर थे, कोई बड़ा हमारे पास उतना जो है पोर्टफोलियो था नहीं, उसी की वजह से है। जो उनका अपना है वो उनको भूल गया है टोटली। सो द अपोनेंट्स वो चाहते हैं कि वो नेगेटिवली हमें पेंट करें कि भाई ये लोग जो हैं बड़े खतरनाक लोग हैं। तो हालांकि हमारे खतरनाक या खराब होने से वो अच्छे नहीं बनते, but that is how they want to play it.
BJP यहाँ की तीनों में से किसी सीट पर चुनाव नहीं लड़ रही है, लेकिन उमर अब्दुल्ला जी का कहना है कि आप उनकी बी टीम है, तो इस पर किस तरह से उमर अब्दुल्ला जी को जवाब?
देखिए, फॉरेन मिनिस्टर तो वो थे बीजेपी के, मैं था नहीं।
और ये तो जब मुंबई राइट्स हुए थे तो उसके बाद ही वो उनके पास गए थे। शिवसेना के साथ आज वो हैं, मैं नहीं हूं। और शिवसेना कितनी सेक्युलर है वो दुनिया को मालूम है, या कम्युनल है वो दुनिया को मालूम है। तो मुझे ये नहीं समझ आती है कि बीजेपी को पिछले इलेक्शन में एक परसेंट वोट आया था। अनलेस एंड अनटिल उमर अब्दुल्ला साहब को लगता है कि 2019 के बाद आर्टिकल 370 हटाने के बाद बीजेपी बहुत बड़ी पहलवान बन गई है यहां, मुझे ये नहीं समझ आता है जिसने खुद एक परसेंट वोट लिया है वो मेरी क्या मदद करेगी।
लेकिन चर्चा का विषय तो बीजेपी बहुत ज्यादा है, आप पब्लिक के भी बीच जाइए वहां पर भी बीजेपी की चर्चा, तो उमर अब्दुल्ला जी खुद भी कई बार भारतीय जनता पार्टी का नाम लेते हैं।
मुझे खुद नहीं समझ आती है बीजेपी वाले उतना बीजेपी का नाम नहीं लेते हैं जितना उमर अब्दुल्ला साहब लेते हैं। ये वही उमर उमर अब्दुल्ला साहब का रिश्ता पुराना है इनके साथ, कुछ न कुछ तो है।
क्या वजह है?
2014 में जब यहाँ असेंबली के इलेक्शन हुए, पहली पार्टी जो बागी दिल्ली और इनके साथ बैठ बैठ किया, बैठे कि साहब हमें भी साथ रख लो, तो वो नेशनल कॉन्फ्रेंस थी। आप राम माधव जी से पूछिए, आप देवेंद्र राणा से पूछिए, वो अब बीजेपी में है तब तो इनके खासुल खास थे, वही गए थे पहली मीटिंग फिक्स करवाने। फिर तीन दिन के बाद चेंज ऑफ हार्ट हुआ, बीजेपी को लगा कि ये मैंडेट के खिलाफ होगा, तो वो पीडीपी के साथ गए। कोई भी जब असेंबली इलेक्शन होगा, मैं खून से लिख कर देता हूं, the first party to go there and offer support will be Omar Abdullah और नेशनल कॉन्फ्रेंस। बाकी आप अपनी इंडिया टुडे चैनल से पूछिए, आज तक चैनल से पूछिए, आज से दो महीना पहले या डेढ़ महीना पहले फारूक अब्दुल्ला साहब ने एक बयान दिया आपकी चैनल को, उसमें तो लिटरली वो सरेंडर कर रहे थे, वो तो भीख मांग रहे थे लिटरली बीजेपी को कि भाई साहब मेरा क्या किया, मुझे भी साथ ले लो। तो अब यह है कि हम आउट ऑफ रिस्पेक्ट बाकी चीज उछालते नहीं ज्यादा। तो ये जो है इनका सेंस ऑफ एंटाइटलमेंट है कि हम बड़े इलीट हैं, हम बड़े जो हैं कोई खासुल खास हैं। तो ये उस सेंस ऑफ एंटाइटलमेंट में इनका ये है कि जो इनके साथ है वो अच्छे हैं, जो इनके साथ नहीं है वो या तो एजेंसी के लोग हैं या बीजेपी है। जब ये बीजेपी के साथ हैं तब भी बीजेपी अच्छी होती है, वो वाजपेयी साहब वाली बीजेपी होती है और वो अच्छी होती है। हालांकि वो वाजपेयी साहब वाली बीजेपी ने इंटरनल अटॉनमी रेजोल्यूशन को रद्द किया, उन्होंने बोला कि अगर हमारे पास मेजॉरिटी होती तो हम 370 को हटा देते। और उमर अब्दुल्ला साहब ने अभी एक इंटरव्यू में बोला अगर वो होते तो वो बहुत अच्छे थे। मींस कि उमर अब्दुल्ला साहब का जो झगड़ा है वो ये है कि मोदी जी घास नहीं डालते हैं, तो शायद वाजपेयी जी घास डालते थे, मोदी जी के बाद कोई आया, नया जी आए, उनने कहा,
तो मोदी जी घास क्यों नहीं डालते उनको
तो अब वो आप मोदी जी से पूछे, मुझे क्या मालूम है। लेकिन ये है कि आइडियोलॉजिकल लड़ाई नहीं लग रही है मुझे उमर अब्दुल्ला साहब की।
दोनों के बीच?
देखिए, आप मुझे एक चीज बता दिए, पूरी दुनिया जितने भी छोटे छोटे केसों में लोग अंदर हो गए, ये फारूक अब्दुल्ला साहब का केस है क्रिकेट स्कैम का, ये अब बीजेपी को भी एक्सप्लेन करना पड़ेगा और फारूक साहब को भी कि वो जेल क्यों नहीं जा रहे हैं। एक क्लियर कट मामला है, बैंक ट्रांजैक्शंस हैं, आपने फर्जी अकाउंट खोला हुआ है बीसीसीआई का, जे एंड के क्रिकेट एसोसिएशन का, आपको कोई टच ही नहीं कर रहा है।
Rather than defending why he is not in jail, they have the audacity to point fingers at us. हम तो विक्टिम रहे हैं इनकी रिगिंग के 1987 में, हम तो जेल गए हैं।
आप ये कहना है कि बीजेपी बचा रही है फारूक अब्दुल्ला साहब को, सारी फाइल होने के बावजूद वो जेल क्यों नहीं जा रहे हैं, आप ये कहना चाह रहे हैं?
आप पूछिए, मैं नहीं कह रहा हूं, ये आप उमर अब्दुल्ला साहब को पूछिए कि भाई साहब अगर कोई और होता क्या वो जेल में नहीं होता? अगर सज्जाद लोन होता वो जेल में नहीं होता क्या? आप मुझे बताइए, जिस जिसके खिलाफ ईडी का मामला है वो तो सब जेल में, ये कैसे बाहर है? They should answer it rather than answering that. वो मुझे बोल रहे हैं, हम तो इनके विक्टिम रहे हैं, हमारे वर्कर्स को इनने पीएसए लगाया है, इनने रिगिंग की है हमारे खिलाफ। आप बताइए ये जो पीएसए है इससे कोई मतलब इससे ड्रैकोनियन लॉ कोई नहीं है, वो किसने लाया? वो इन्होंने लाया हुआ है। इन दोनों बाप बेटों ने लगभग छह से सात हजार लोगों को पीएसए में ड्यूरिंग their tenures लाया। वो क्या मां के पेट से नहीं जन्मे थे? क्या पत्थर से पैदा हुए थे? उनका कोई पूछने वाला नहीं है। चोरी की 1987 में, आज तक कोई नहीं पूछता कि यार ये कैसी चोरी की, और वो तो अभी तक क्लोजर नहीं हुआ है। अभी तक जो लोग मारे जा रहे हैं, you will link it to 1987 rigging, लेकिन कोई सवाल ही नहीं पूछ रहा है। इतना लाडला दिल्ली का तो मैंने देखा नहीं है कोई, कि कोई पूछ ही नहीं रहा है, लोग मर रहे हैं, चोरियां हो रही हैं, and he has the audacity कि वो ए टीम, वो बी टीम, वो सी टीम। अब ये बताइए, इकतीस परसेंट, ट्वेंटी नाइन परसेंट वोट लिया इन्होंने लास्ट इलेक्शन में नॉर्थ से, हमने ट्वेंटी फाइव लिया, ठीक है ना, मगर 71 परसेंट वोट इनके खिलाफ पड़ा। तो क्या 71 परसेंट लोग बीजेपी हैं? तो ये 29 परसेंट नॉन बीजेपी हैं। ये I think he is the best advertisement for BJP.
ये बार बार जब भी मीडिया कैमरों के सामने आते हैं वो कहते हैं कि या पब्लिक के बीच जाकर कि 370 को वो बहाल करेंगे, उनकी सरकार आएगी तो ये मुद्दा बनेगा लोगों के।
मुझे बताइए, उनके तीन एमपी थे, तीन एमपी के लेकर वो 370 को बचा नहीं पाए, बचा क्या नहीं पाए, वहां वो बात भी नहीं कर पाए। अब इन तीन एमपीज को लेकर वो कैसे लाएंगे, ये मुझे समझाइए। Will he amend the constitution with these three MPs? आपको 370 वापस लें, I am in favour of 370, but I know कि इस इलेक्शन में तो नहीं होगा, यहां का एमपी तो नहीं ला सकता है, इसमें कम से कम तीन साढ़े, I think to third, तीन साढ़े तीन सौ होता है। ये दिलवा दे बयान इंडिया अलायंस से कि 370 वापस लाएंगे, पैंतीस ए वापस लाएंगे, इंटरलेटॉन भी वापस लाएंगे। अब भी मैं अब भी विड्रॉ करूंगा, लेकिन खुद कहां से लाएगा? झूठ बोल रहा है, is lying through his teeth.
Congress party के साथ इंडिया गठबंधन में वो चुनाव लड़ रहे हैं, तो वो गठबंधन इनको मजबूती दे रहा है।
देखिए, उसमें शिवसेना थी, they voted in favour of abrogation. There was Aam Aadmi Party, they voted in favour of abrogation. 50 to 60 MPs of Congress voted in favour of abrogation. अब नेशनल कॉन्फ्रेंस के एमपीज ने क्या किया मुझे नहीं पता, लेकिन I won't be surprise कि अगर उन्होंने भी किया होगा, because पता तो है नहीं।
ठीक है। उमर अब्दुल्ला जी श्रीनगर छोड़ के, चूंकि यहाँ से कई बार वो सांसद रहे हैं या उनके परिवार की सीट रही है, वो बारामूला चूज किए, उनको उम्मीद है कि वहां पर आराम से जीत जाएंगे। जब आपका नाम आता है तो वो बहुत सीरियसली इसको आ, मतलब ऐसे ही टाल देते हैं कि आपसे कोई मुकाबला नहीं है। ऐसे में क्या आपको लगता है कि जिन मुद्दों का जिक्र आपने शुरू में किया उनके सहारे उमर अब्दुल्ला को वास्तव में आप मात दे पाएंगे, या फिर एक वोट काटने वाली पार्टी होती है वो स्थिति?
मेरी बात सुनिए, हम हमारी पार्टी ने पिछली बार तीस हजार वोट से हारा है, तब राजा एजाज साहब हमारे कैंडिडेट थे।
तो कोई बड़ी तोप वहां पिछली बार भी उमर अब्दुल्ला साहब नहीं थी। ये वो पार्टी है जिसको दिल्ली ने पिछले 40 साल जो है हाथी बना के रखा हुआ है, किसी और को उठने नहीं दिया। जो उठता तो उसके सर पर जो है ना लाठ पड़ती थी। मैंने स्ट्रगल किया है। मैंने जो पहला पार्लियामेंट लड़ा था 2009 में लड़ा था, तो तब हम हारे थे शायद एक लाख सत्तर हजार से, वो मेरी जमानत जब्त हो गई थी। फिर हमने कैंडिडेट उठाया 2014 में, तो वो एक लाख से हारा। फिर हमने राजा एजाज साहब को जब लड़ा तो वो तीस हजार से हारे। तो आज इंशाल्लाह हम एक लाख से जीत जाएंगे, मगर विद ह्यूमिलिटी, सर नीचे करके, नो एरोगेंस, नो ये कि उमर अब्दुल्ला कौन है, सज्जाद लोन कौन होता है, वो लोग बताएंगे सज्जाद लोन कौन होता है। मुझे अगर एरोगेंस है तो मेरी जगह मुझे लोग दिखा देंगे, अगर उनको एरोगेंस है तो उनकी जगह उनको लोग दिखा देंगे।
बार बार व्हाइट कॉलर की भी बात होती है या फिर बाहरी बताकर वहां पर आपकी ओर से भी उमर अब्दुल्ला जी पर हमला किया जाता है।
व्हाइट कॉलर किलर तो है ही। One of the most heavily guarded people in India after Prime Minister is the father and the son. सौ सौ डेढ़ डेढ़ सौ दो दो सौ बंदे लगे इनको प्रोटेक्शन के लिए। और बयान कैसे देते हैं? बयान इस तरह के देते हैं कि जो हमारा वर्कर पहाड़ों में है उसको इतना इनसिक्योर करते हैं, उसको ऐसा एक एंटी मुस्लिम बना देते हैं कि ये तो मुझे लगता है अगर कोई उग्रवादी वहां है, we should thank him कि वो मारता नहीं उसको, वरना they create all the masala. और ये बच्चा नहीं है, ये चीफ मिनिस्टर रह चुका है, फादर इसका चीफ मिनिस्टर रह चुका है। They know that when you indulge in a certain gossip it ends up in a killing, and they do, they talk to kill, they deliver a statement to kill, so that लोगों के दिलों में वो खौफ उठ जाए, खौफ हो जाए। इतनी मतलब इतना बहादुर है ये कि सिक्योरिटी का जो एक वो होता है फैलाव जो इनका है वो ऐसा होता है प्राइम मिनिस्टर के बाद शायद दूसरा होगा, लेकिन शर्म हमको आती नहीं। जो गरीब वहां पहाड़ों में है, बयान ऐसा दूंगा कि कोई ना कोई टपका डालेगा। सो व्हाइट कॉलर किलर अगर ये नहीं है तो फिर कौन है, आप बताइए मुझे। This is what you call a white collar killing. Good BJP, bad BJP. When he sits with BJP, it's good. When he does not, it's bad. Good torture and bad torture. जब ये टॉर्चर करते थे लोगों को, then it was good. Good PSA, bad PSA. जब ये पीएसए लगाते हैं वो अच्छा है, जब कोई और लगाए वो बुरा है। What is good Shiv Sena, bad Shiv Sena? When they are not with Shiv Sena, it's bad. When they are with Shiv Sena, it's good. तो ऐसा कैसा चलेगा? आज डिजिटल वर्ल्ड है, ये अभी पुरानी दुनिया में इनको लगता है कि ये जो है लोग देखते नहीं हैं। अभी हाल ही में एक इंटरव्यू में उन्होंने बोला कि वाजपेयी साहब का कि so it's is bundle of contradictions, you know, and and to be very honest with you, somehow मुझे तो लगता है, मुझसे I look at him, यहाँ बहुत टूरिज्म है, राइट, तो मुझे I look at him, कसम से मैं देखता हूँ तो मुझे टूरिस्ट टूरिज्म याद आता है।
हाँ।
But he is a bad tourist, ये तो उधर से ही लेने आया है। We looking at good tourist जो आके पैसा यहाँ खर्चा करें, जॉब्स क्रिएट करें।
आप उनको टूरिस्ट बता रहे हैं।
ये टूरिस्ट तो, तो पूरी कश्मीर बोलती है। कल वो कुपवाड़ा आए थे तो उनका अपना वर्कर उनको टूरिस्ट बोल रहा था, आप देखिएगा वो क्लिप।
टूरिस्ट तो उनको सारी दुनिया बोलती है, तो वहां के कहाँ हैं? What is what does he have in common with them? ना ना तो लैंग्वेज आती है, ना रहन सहन कश्मीरी है, कोई चीज कश्मीरी से नहीं मिलता, तो टूरिस्ट नहीं है तो क्या है? आप में और उनमें क्या फर्क है? As a Kashmiri I mean to say.
मतलब आप बाहरी बनाम वहां के लोकल का मुद्दा उठाकर लोगों के बीच जा रहे हैं और आपका दावा है कि एक लाख वोटों से बारामूला आप जीत जाएंगे।
मैंने ऐसा कुछ नहीं बोला, मेरा सर नीचे है, लोगों का मामला है, लोग हरा भी सकते हैं, जिता भी सकते हैं। जो उनकी एरोगेंस है, I am just repeating that his arrogance, इंशाअल्लाह लोग उसको जवाब देंगे।
चलिए, अब नेताजी के दावे में कितना दम है इसके लिए हमें करना होगा इंतजार, लेकिन यकीनन बारामूला का चुनाव इस बार बेहद दिलचस्प होने जा रहा है। कैमरामैन संजय कुमार, पवन कुमार के साथ Chitra Tripathi, आज तक।